पाकिस्तानी प्रोज रियक्शिंज तो कैसे हैं आप सब मेरा नम अजाहत है मैं हूं बश्चिर आज की वीडियो काफी ज्यादे इंट्रेस्टिंग होने लगी है तो वीडियो के जो टैटल है वो है भारत की इस लोहे की दिवार के आगे चैना का स्ट्रिंग आफ पर्ल पर् तो मतलब आयरन वॉल है कोई इंडिया की देखते है मतलब की स्ट्रिंग ओफ पर्ल तो वह इंडिया चैना का एक वह जो इंडिया को गहरने के रिए उसने बगाई है जो मुक्तलिफ जगों पर उसने अपनी बेसिस बनाई है मतलब सिरि-लंका बंगरादेश पाकिस्तान मत मतलब और जगह भी है को जहां से वह मतलब इंडिया को मतलब वह काउंटर करना जाता लेकिन इंडिया ने भी उसके लिए एक प्लान बनाया तो पहले जल्दी से वीडियो देखते हैं उसके बास सही से बता लागेगा तो टेक्नो फिरियो के वीडियो औरीजिनल लिंक थीक चोटी नहीं देना चाहता बलकि उन सामरिक ठीकानों को जरूरत पढ़ने पर भारत के प्रोसी देशों के जमीन बारत के खिलाफ इस्तिमाल करना चाहता है, लेकिन हम सभी जानते हैं कि प्लानिंग रणनिती के मामले में भारत चीन से कम नहीं है, भारत चीन के लिए ऐसा चक्रविव रच रहा है, जिस से चीन अपने ही बिछाये जाल में फसकर रह जाएगा, भारत के इस चक्रविव का न के परस्ट पार्ट को जरूर देखिए उस वीडियो का लिंक आपको description बोक्स में मिल जाएगा या फिर इस वीडियो के खतम होते ही स्क्रीन पर ही वह वीडियो आपको दिख जाएगगा वह वीडियो देखिएगा जरूरज चीन भारत को आर्थिक और सेन ने चोट पहुंचाने के लिए फूरे हिंद महासागर में अपने सेन ने देश बना रहा है जिसको अश्ट्रिंग ऑफ पल्स के नाम से जाना जाता है इसी अश्ट्रिंग ऑफ पल्स को रोखने के लिए भारत ने आरेन करटन नाम की एक रणनीती बनाई ह जिसके तहट भारत ना सिर्फ अपने निवी को मजबूत और आधुनिक बनाएगा बलकि जिस जिस देश में चीन अपना बेस बना रहा है उस उस देश में भारत भी अपना परभाव बढ़ा रहा है कुछ देशों में तो भारत अपना बेस बनाने में कामियाब भी हो चुका है सिर्फ उतना ही नहीं जिस देश में चीन अपना बेस बनाना चाहता था भारत के मजबूत डिप्लोमेसी के कारण चीन का वह प्लान फेल हूगए है भारत ने चीन के अश्ट्रिंग और पल्स को पाउंटर करने के लिए अपना सबसे पहला भेज अपने प्रोसी देश इरान में तयार किया है क्योंकि चीन पाकिस्तान के गौधर पोर्ट को जरूरत पढ़ने पर अपने नेवी के लिए भारत के खिलाफ इस्तिति मजबूत करने के लिए भी इस्तिति भारत इरान अफगानिस्तान के रास्ते सेंट्रल एसिया से होते हुए रूस यूरोप तक अपने समान को भेज पाकिस्तान के गौधर पोर्ट से चाबहार पोर्ट की दूरी मैच 70 किलोमीटर की है तो आप समझ सकते हैं के भारत का यह लोहे की दिवार चीन के एस्ट्रिंग आप पल्स से कितने नजदीक है भारत के आरियन केटन का अगला पड़ाव है अफगानिस्तान अफगानिस्ता पाकिस्तान ने पीते कुछ सालों में काफी नुकसान जिला है एक सच्चा दोस्त होने के नाते भारत अफगानिस्तान में पार्लियमेंट हाउस, रोड्स, टैम आधी को डिवलप कर रहा है अगर पाकिस्तान अपनी जमीन का इस्तिमार भारत को खिलाव होने देगा तो भा भारत भी अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान को सबक सिखा सकता है, इसके बाद एक और मुस्लिम कंट्री है जो भारत को हर समय मदद करता रहता है, ओमैन भारत को हर मुस्किल समय में मदद तो करता ही है, साथ ही वह अपने पोर्ट में भारतिये नुसेना को अश्टेक करने का भी permission देता है सिर्फ इतना ही नहीं सुनने में यह भी आ रहा है के ओमान अपना एक पोट जिसका नाम दोकम पोट है उसे भारत को military इस्तमाल के लिए भी दे रहा है इस पोट का इस्तमाल ना सिफ हमारी इस्तमाल कर सकता है इसलिए भारत माल्दीव में अपना बीस बनाना चाहता है ताकि चीन को सिर्लंका के असपास घेर कर रखा लेकिन भारत और मालदीव के बीच गहरी दोस्ती के कारण मालदीव ने चीन के इस offer को ठुगरा दिया ।। सिरुफ इतना ही नहीं मालदीव के अंदर भारत के रदार हिस्टेशन नहीं जो समुंदर में घुसपेटियों पर नजर रखने में मदद करती है। सिरलंका चीन के एस्ट्रिंग ऑफ बल्स के लिए काफी महतोपूर्ण है जितना महतोपूर्ण यह चीन के लिए है उतना ही महतोपूर्ण यह हमारे लिए भी क्योंकि हम सभी जानते हैं कि चीन ने सिरलंका के हमबन टोटा पूट को 99 सालों के लिए लीज पर ले रखा है पिछने कुछ समय पहले यहाँ पर चैनीज लेवी के सम्मरीन को भी दिखा गया था इससे यह साफ हो गया था कि चीन हमबंटोटा पूट को सैन ने भेश के रूप में भारत के खिलाब इस्कमाल कर सकता है लेकिन भारत चीन को इड का जवाब पच्छत से देने के लिए तयार हो चुका है सुन्ने में यहाँ आया एक भारत सिरलंका के किने पर इसकम एन एरपोर्ट डिवलप कर रहा है जिसको भारत और सिरलंका दोनों अपरेट करेंगे लेकिन यह एरपोर्ट अब तक कितना डिवलप हो चुका है इसके बारे में किसी के पास ज़्यादा जनकारी नहीं है लेकिन अगर भारत इस एरपोर्ट को डिवलप कर लेता है तो चीन के एश्ट्रिक और बल्स की मौत हो जाएगी क्योंकि चीन कभी इस छेतर में सैन नेगतिमिधियां करता है तो भारत के इस पर पूरी ज़र रहेंगे बांगला देश चीन को अपने चीता गाउं कोट को जितना इस्तिमाल करने की परमीशन देता है उतना ही भारत को भी देता है चीन भारत के प्रोसी दीसों में, अपना वेपार बढ़ा कर भारत को आर्थिक चोट पहुचाना चाहता था, मगर भारत मidänमार थाइलन्ड में ऐसा आर्थिक कोरिडोर बना रहा है, जिससे भारत मयमार में थो अपने वेपार को बढ़ाए गए, साथ ही भारत मयमार के रास्ते थाइलेंड में भी अपने माल को भेज पाएगा चीन अश्ट्रिंग ओपल्स के थुरू यही चाहता है कि किस परकार से वह भारत को आर्थिक चोट पहुंचा सके अब आने वाला समय ही बताएगा कि भारत का लुहे का दिवार या इनि फिर ची स्ट्राइडीजी मुझे खुद लगी है वजहाद मतलब जहां जहां उन्हों ने लगाए वहां वहां उन्हों ने बैसे उसके करीब करीब मतलब इन ने अपनी बैसिस बनवा ली जो कि मतलब बहुत ही मतलब मैंड गेम किया अगर चैना कुछ पंगा लेता है तो इंडिया होई से मतलब काउंटर कार सकता है जो के बहुत इस इंडिया जाहर बात है अब देख चैना मतलब अपने चैना को भी बात पता है कि फूचर में मुझे से कौन टगरा सकता है अमेरिका में था मुझे मुझे पता है 2000-2010 था मतलब अमेरिका बहुत पीक अब अब अमेरिका अमेरिका भी है और जिए पता है, कि इंडिया ने हमें निकान लोड़ा है, बढला हमारी जो GDP ऐसको पाता है ईजनव करता है, तो अब यह इंडिया का स्ट्रीटीजी यूस करता है और और आरमी भी ऐे।kick है तो मतलब फॉड़ा यहार साथ मिल के करें तो मतलब इससे ज्यादा फाइदा हो जो स्ट्राटीजी एंडिया काम करेग, यह नहीं तो आनोगों को सब्सक्राइब केया है, तो Рभोधен ने कहते है निदीी चिनी बाइंगे। इटो मतलब इस अजब आप लोगों को केश स्ट्राटीजी एंडिया की, यह काम करेगी है नहीं तो एक उसनधा झाल, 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 झा